है गाइस गुड मॉनिंग कैसे आप लोग वेलकम बैक टू मैं चैनल मैं हूँ कंचन आज है एट जुलाई और यह अल्ली मॉनिंग की वीडियो है वेदर बहुत ही अच्छा था विकेस रात पर बहुत बारिश भी थी जैसे कि आप लोग वीडियो में देख रहे हैं हर तरफ अरवी-अरवी के पत्ते हैं तो आप लोग गेस किजिए वीडियो किस चीज की ऊपर है खेर छोड़ो मैं इस वतादेती हूं क्या ही सस्पेंस रखना आप थम्लेन और टाइटल देखे समझे यूँ यह वीडियो किस चीज की ऊपर है हम आप लोग से मैं थोड़ी बात कर मैं अभी अपने बिलेज में हो बिलेज में रनने के आडवसे बार्मस नुकिpp नाभी बिलेज में हैं जादा तर फारमर्स रहते हैं वह खुदी क्धी करते हैं जिससे सारे खाने के जरूरत के समान उन्हें आसानी से मिल जाते हैं, उन्हें समान खाने के समान के लिए बाहने जाना पड़ता है, जिससे करोना कभी दर थोड़ा कम रहता है, मैंने उन पत्तों को तोड़ा था, जो अभी नए नए निकले थे, मैंने नए पत्ते इसले बरी खरास होती है अब मैं सारे नए नए पत्ते को तोड़ लोगी हुआ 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 है हुआ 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 है और ये ब्लेक एंट्स देख रहे हैं इन्होंने सुबह बुरा हाल किया मेरा क्या ही बताओं इन्फेक्ट गलती मेरी ही थी मैं ही इनके रास्ते में आ गई थी अब मैंने सारे पत्ते को अच्छे से धू लिया था नए पत्ते होते हैं वो रोल हुए होते हैं एक साइट से तो आप मेक्सियोर करें कि रोल को ओपन करके अच्छे से धूए मैंने सारे पत्ते को अच्छे से धूए हैं अगया था थे हैं वो रहला था यह था यह में दो बाहला है उख से जूए भूलिया है आप जटाई लेके बाहर बैठ गई हूँ पिकिस कल रात से ही लाइट नहीं है पत्तों से रेसे को अलग करूंगी आप जब भी अर्बी के पत्ते की सबजी बनाएं मेक स्यूर करें कि आप रेसे को जरूर हटाएं ऐसे ही मैं सारे पत्तों से रेसे को अलग कर कर दो दो कि अलग कर दो दो संद्टिया है बदे आप एंगी 0 मैंने सारे पत्ते से रे से अलग कर लिये हैं इसके बाद मैंने हरी मिर्च और लशुन को सी लोड पे ही पीस लिया जैसी कि मैंने बताया कि कल रारती लाइट नहीं है जो लोग गुलेज में रहते हैं उन्हें तो पता ही होगा थोड़ी सी बारिस होती है कि नहीं बिजली गुलो जाती है जब मैंने हरी मिर्च और लशुन पीस लिया था उसके बाद लाइट आया तब मैंने और सारे जितने भी मसाले मुझे इस सबजी में यूश करने थे वो मैंने मिक्सर में ही पीस लिया अर्वा चाओल मैंने अर्वा चाओल को लग बग आदा गंटा भले भिगो के रख दिया था अब मैं इसे मिक्शर में फाइन पेस्ट बना लोंगी पेस्ट कुछ इस तरह से बनाने ही आपको बिलकुल फाइन होनी चाहिए बैटर बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए अल्वा चाओल का पेस्ट और क्यूमिन कोरियंडर ब्लेक पेपर पेस्ट कार्लिक ग्रीन चिली पेस्ट अनियन पेस्ट टर्मरिक सॉल्ट और थ्री टेबल स्पून बैसन अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लोंगी आपको बैटर की कंसिस्टेंसी जितनी चाहिए उस हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं मैं बैटर को कुछ इस तरह से मिक्स करूंगी और इसी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी होगी इमली भी एक इंपॉर्टेंट इंग्रेडियन्ट है मैंने इस इमली को वन आर के लिए भीगो के रखा था फिर इसे मैक्स करके अब इसमें मिक्स कर लोंगी यहां पर लोग अक्सर गलती करते हैं वो फ्रंट साइड में बैटर लगा देते हैं बैटर हमें सब बैक साइड में लगाना चाहिए पिकेज जो रेसा हमने हटाया है कुछ तो रही जाता है उस रेसे से ही गले में खरास आती है इसलिए हम लोग बैक साइड से बैटर लगाना स्टार्ट करेंगे बैटर को पूरे पते में अच्छे तरह से स्प्रेट कर ले जैसे कि आप देख रहे हैं मैं कर रही हूँ इसके बाद आप इसके उपर से और एक पता डालके सेम ऐसे ही बैटर को इसके उपर स्प्रेट करें अब आती है थोड़ी डिफिकल्ट पाथ इसे रोल करना तो आप सबसे पहले इसे चारो साइड से अच्छे तरह से फोल्ड कर ले जैसे कि मैं कर रही हूँ ताकि यह कोई भी साइड से ओपन ना हो और आपको जहां पर लगए यह स्टिक नहीं कर रही है आप थोड़ा और लगा के इसको अच्छे से स्टिक कर लिए अब इसको वन साइड से रोल करते हुए रोल कर ले कुछ इस तरह से करें मेरा रोल बन के तयार हो चुका है अब मैं इसे स्टिक करने के लिए तुद्पिक कर यूश कर जही हूँ अगर आप चाहे तो आप धागे का भी इस्तिमाल कर सकते हैं आप इसे धागे से दोरों साइड से बांद सकते हैं पानी गर्म हो चुका है अब मैं इसमें रोल डाल दूँगी मैंने दो रोल बनाया था आप जब भी रोल को डालें पानी गर्म होना चाहिए अगर आप पानी और रोल दोनों को साथ में डाल देंगे तो हो सकता है आपका बेटर आपके रोल से बाहर आ जाए और फिर सारे पानी में फैल सकते हैं आपके बेटर रोल्स बोल हो चुके थे और मैंने उसे छोटे छोटे रोल्स में काट ली और ये रहा बेटर अब मैं इसे तलूँगी ओयल आपको ऐसा इसलिए दिख रहा है क्योंकि मैंने पहले ही एक बात तल लिया था और मैं वीडियो बनाने भूल गए थी तो आपको कुछ इस तरह से तलना है एक एक करके डालना है ज्यादा एक साथ नहीं डालना है तो आपके जो रोल से वो एक दूसरे के साथ चिपक जाएंगे जब रोल एक साइट से गॉल्डन बॉर्ण हो जाए तो दूसरे साइट से भी गॉल्डन बॉर्ण होने तक बकाएं मेरे रोल्स तयार हो चुके हैं बनके यह बहुत ही टेस्टी देखाने में आप इसे इवनिंग स्नेक्स की तरह भी यूज़ कर सकते हैं मैंने रोल्स की करी बना ली थी अगर आपको इस करी की रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं